गुड मॉर्निंग बच्चों, now we are studying about the fibers in fabrics and the topic is processing of flashes into woolen fabrics मतलब जिससे सबसे first number अपन क्या करते हैं, एक processing है, जिस processing के अदर अपन क्या करते हैं कि woolen flashes into woolen fabrics, मतलब की जो flashes आप ship के थूरू जो अपन find out करते हैं, उसको अपन woolen fabric में कैसे convert करते हैं उस convert करने के processes हैं, जिसमें अपन first number processes ये कहते हैं कि sharing of flesh sharing of flesh के अंदर अपन क्या कहते हैं, कि the flesh of the sheep along with the very thin layer of a skin is removed from its body this process is removing flesh from the body of sheep, is called searing, तो first process अपन को क्या आगया, searing searing में अपन क्या करते हैं, फिर से मैं एक बार बता देता हूं, जिसमें अपन कहते हैं कि flashes of sheep जो होते हैं along with the very thin layer जो होते हैं उसके, उसको अपन remove कर देते हैं उसके body parts से इसी process को अपन करते हैं, ठीक है, उसके बाद आपन ये generally जो है, once मतलब की ये चीज़े जो flashes अपन करते हैं किसी वो लेंड, sheep के थी वो तो वो आपको जैसे year के अंदर मतलब one time अपन करते हैं, मतलब साल में आप एक बार इसको मतलब remove करोगे सिर्फ के audience ज्यादा तर अपन को early summer के समय में इसको कर लिया जाता है, क्योंकि वहाँ पर climate जो है, वो change हो जाता है, ठीक है, इसलिए उसको ध्यान में रखना हो जाता है, ठीक है उसके बाद second number है यह एक table भी आपको यहाँ पर present है, इस table के अंदर आपन यहाँ पर table को भी आप ध्यान डख लिलना, जिसमें अपन को name of breed है, तो name of breed में आपन कहते हैं, वर्टवाल, state of the wear, date, ठीक है, quality of wool, इन सब को आपको अलग-अलग तरीके के, जिसे राजस्तान, जम्मू कस्मीर, आपन को मिलते हैं, वह अलग-अलग तरीके के, जिसे राजस्तान के quality दे रखे हैं, इसको भी आप ध्यान में रख लेना, ठीक है, अब अपन second process, second process of manufacturing, तो second process में अपन क्या कहते हैं, जिसे wool manufacturing, तो wool manufacturing क्या होते हैं, तो wool manufacturing को अपन generally क्या कहते हैं, कि जिसे first number नमबर, इसको process किसे कैसे करते हैं इसे फर्स्ट नंबर प्रोसेस अपन कहते हैं कि the initial process is processing of raw wool is sorting of the woolen fibers the flashes is pulled apart by the hand and sorted into the separate piles of similar nature mainly on the basis of fineness length and freedom from defects तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि wool manufacturing के लिए sorting करते हैं woolen fibers को sorting process के अंदर अपन क्या करते हैं उसको fineness करते हैं उसकी length को check करते हैं ठीक है उसके बाद आपन freedom from defects उसके defect effect जो होते हैं वो सब और यहांसे khaटम कर देते हैं second step में क्या करते हैं कि जैसे sorting हो जाती है उसके बाद आप क्या करते हो after sorting the similar fibers are cleaned it is because the raw wool उसक फिलेस पहले निकालते हैं उसकी लैंस देखते हैं उसके जो दिकत होते हैं उसकोह भता हैं करते हैं मतला scoring clean process होता है, जिसमें उसको अपन clean करते हैं, ठीक है, third process अपन कहते हैं, carding machines के थुरुब अपन उसको क्या करते हैं, कि इसमें all-and-fibes into straight continuous form, is called the carding, carding एक तरह का carding machine होता है, जो अगर मानलो जो उसके flashes होते हैं, स्प्व के तो वह सब के होते हैं वह बिलकुल आ स्दकी जिग जग टैप के होते हैं तो आपने क्राइड करते हैं, मतलब एक बिल्क्ल एक 2030 कंटिनीवस फॉर्म दे देते हैं ठीक है, उसके बाद अपन इसके अंदर ठर्ड नमबर स्टेज में आ जाते हैं जिसमें अपन सौडी कहते हैं एक मिनिट